नमस्कार मित्रों, कवी बनारस के इस मंच पर आपका हर्दिक भिनंदन और स्वागत करता हूं मेरे एक नई कविता, इन दिनों लिखना कुछ छूट सा गया है इन दिनों लिखना कुछ छूट सा गया है, आँखों को दिखना कुछ छूट सा गया है जाओ तलासो रोसनी का कुम्ब है यहीं कहीं बस सुराखों से निकलना छूट सा गया है इन दिनों लिखना कुछ छूट सा गया है कुछ गिरा नहीं फिर भी मानों कुछ तूट सा गया है इस्वर से जुडने का जो मध्यम है वो रूट सा गया है सागर का जल्था अथा पड़ इन दिनों कुछ सूख सा गया है सफ़ड को चबने वाले पाव में नुकिला कुछ चूप सा गया है इन दिनों लिखना कुछ छूट सा गया है दिल से निकलती आवाजें घूट सा गया है चीखों का बदलाव कुछ हूख सा हुआ है प्रखर आवाज घुट कर मूख सा हुआ है चित्रों को खीचने वाला कलम अब चूख सा गया है इन दिनों लिखना कुछ छूट सा गया है बसंत आने पर जूम उठने वाला मन अब कुछ उब सा गया है हरा भरा ब्रिच कलपना का ठूट सा हुआ है दरिया सीमितों मानों अंध कूप सा हुआ है इन दिनों लिखना कुछ छूट सा गया है बीज बोय विशाल ब्रिच के अंकुर फूटा पर बस दूब सा हुआ है बिशाल पडवसिलाईं सिकुरकड मानो केवल सूप सा हुआ है इन दिनों लिखना को छूच सा गया है ग्रिस्म की पचन ज्वाला मुखी सीथ के धूप सा हुआ है तलवार लगू हुई सुई के रूप सा हुआ है मानो सौन, पीतल के सरूप सा हुआ है, सारे पतिकों का लूप सा हुआ है, इन दिनों लिखना कुछ छूच सा गया है